हलो फ्रेंड्स वेलकम टू अनपंप्लियेशन्स आज मैं आपके साथ करी के पत्ते की स्वाधिश्ट और पॉस्टिक चट्नी शेयर कर रही हूं इसको बनाने के लिए सबसे पहले मैंने पैन में जीरा डाला है और इसको भुना है और इसके बार मैंने पैन में बादाम को डाल करके भुना है आप चाहे तो बादाम की जगा मुंख़ली भी डाल सकती हैं उसको अच्छी तरह से भुन लेना है फिर मैंने पैन में तेल गरम क करी पत्टे डाल दिया है। करी कके इसलिए इसलिह मजम लिए है। मैंने मिखीजार में जीरा डाल लिए बदाम डाल लिये हैं और भुने हुए तिलों को भी डाल लिया है अब मैं इसमें इस जार में करी पत्ते डाल के डाल लिये हैं मैंने और इसके बाद मैंने करी पत्ते डालने के बाद इसमें थोड़ी सी पीसी हलदी का पौडर डाल लिया है मिर्चा पौडर डाल लिया है नम चिक चत्नी बन करके तैयार है